नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है astrologer सचिन सिक्का और मैं आपके लिए लेकर आया हूँ saptahik rashifal. एक अगस्त से सात अगस्त के बीच में आपकी राशि के साथ क्या कुछ अच्छा होने वाला है ये हम आपको बताएंगे। ये जो जानकारी है चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। अब आप में से कुछ लोग जो है वो लोग चंद्र राशि देखना नहीं जानते हैं, तो आइए हम सबसे पहले आपको चंद्र राशि देखना सिखा दें। ये देखिए, एक कुंडली है आपके समक्ष, पूरी स्क्रीन पे एक कुंडली है। आप मेरी आवाज को सुनिएगा। इसमें बारह खाने हैं और आप अपनी जन्म कुंडली खोल कर देखिए, जिस भी खाने में चंद्रमा बैठे हुए हैं आपकी जन्म कुंडली में, जो आपकी जन्म कुंडली है, जिस भी खाने में चंद्रमा बैठे हुए हैं उस खाने में नंबर क्या लिखा हुआ है। मान लीजिए उदाहरण के तौर पर ये एक और कुंडली आपके सामने आई, ये मेष राशि की कुंडली है। अब इसमें जो चंद्रमा है वो कहाँ बैठे हुए हैं, जहां पर एक नंबर लिखा हुआ है। तो इस महिला या पुरुष की जो राशि हो गई वो मेष हो गई और इनका लग्न भी मेष हो गया। अब उदाहरण के तौर पर दूसरी कुंडली देखिए, ये मिथुन राशि की कुंडली है। तो मिथुन राशि की कुंडली में जहां पर तीन नंबर लिखा हुआ है वहां पर चंद्रमा बैठे हुए हैं, तो ये आपकी राशि होगी। तो चंद्रमा जिस भी नंबर पे बैठे हों, किसी भी भाव में जो नंबर आ रहा हो वही जो नंबर है वही आपकी राशि होगी। एक नंबर होगा तो मेष, दो है तो वृषभ, तीन है तो मिथुन, चार है तो कर्क, पांच है तो सिंह, छह है तो कन्या, सात है तो तुला, आठ है तो वृश्चिक, नौ है तो धनु, दस है तो आपकी मकर, ग्यारह है तो कुंभ, बारह है तो मीन। तो अब आप चंद्र राशि निकालना और समझना जान गए हैं। तो चंद्र राशि के आधार पर ये राशिफल हम आपको बता रहे हैं। इसको आप नाम राशि से भी देख सकते हैं, इससे भी आपको लाभ होगा। आइए शुभारंभ करते हैं राशिफल अगस्त के पहले सप्ताह का। इस सप्ताह में एक शुभ योग बन रहा है, श्री लक्ष्मी नारायण योग। यह योग जो है आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। श्री लक्ष्मी नारायण योग कैसे बनता है? जब बुध और शुक्र की युति होती है तो बुध भगवान विष्णु, शुक्र माँ लक्ष्मी है, दोनों मिलकर श्री लक्ष्मी नारायण योग बनाते हैं। जैसा कि लक्ष्मी और नारायण दोनों का जब आशीर्वाद मिलता है तो व्यक्ति पैसा कमाता भी बहुत है और पैसा बचाता भी बहुत है, और भी उसको बहुत सारी पढ़ाई लिखाई हर जगह पर सुख सुविधाएं मिलती हैं। अब आपकी राशि की बात करते हैं, कैसे बीतेगा सप्ताह। इस महीने की जो शुरुआत है तुला राशि वालों के लिए थोड़ी सी सही नहीं है। आपको थोड़ा सा टेंशन से इस सप्ताह की शुरुआत हो सकती है।
हो सकता है आपकी लड़ाई घर में किसी से हो जाए, घर में किसी से मन मुटाव हो, आपकी चुगली लोग करते हैं, आपके पीठ पीछे आपकी बुराई करें, तो ऐसे लोगों से बचना चाहिए। आप कान के कच्चे हो सकते हैं, किसी ने कुछ कह दिया, किसी ने कुछ बोल दिया, बिना सोचे समझे उसको आपने सच्चा मान लिया। आप किसी की बातों में आकर स्वयं का और अपने परिवार का नुकसान करा बैठेंगे। इन सबसे आपको बहुत बचना होगा। आपको किसी की आत्म प्रशंसा से बचना चाहिए। लोग आपकी प्रशंसा करेंगे, लोग आपकी झूठी तारीफ करेंगे, चापलूसी करेंगे और आप उनके कहने पर आकर कुछ उल्टा सीधा कर बैठेंगे। आपकी स्वच्छंदता आपके साथी को परेशान कर सकती है। आप जोश और हिम्मत से, रौब से शत्रुओं से लड़ेंगे और शत्रुओं के हौसले भी टूटेंगे। शत्रु आपके सामने आने से घबराएंगे, पीठ पीछे आपकी बुराई होगी, आपको बदनाम किया जा सकता है, आलोचना हो सकती है। शत्रु पहले पीठ पीछे आपकी बुराई करेगा, वही शत्रु आपके मुंह के सामने आपकी तारीफ करेगा, तो आप पहचान नहीं पाएंगे कि आस्तीन का सांप कौन है। 5 और 6 तारीख को आप अपने संपर्कों का प्रयोग करके मनचाहा काम निकलवा लेंगे। घर पे बैठे बैठाए आपके काम बन जाएंगे, चुटकियों में आप फोन करेंगे और बैठे बैठाए काम बन जाएंगे। व्यापार में भागीदारी का पूर्ण सहयोग मिलेगा। आपके जो पार्टनर है या आपके जो ग्राहक हैं या जिनके साथ भी आप काम करते हैं उनका पूरा सहयोग मिलेगा। 7 तारीख को समय शांतिप्रिय रहेगा और आप विवेकशील बने रहें, ज़्यादा गुस्सा ना करें। आपकी जो सहनशीलता का भाव है उसको बनाए रखें। इस सप्ताह में स्वास्थ्य को लेकर आपको बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं चिंता नहीं है। हाँ, लेकिन चापलूसों से बचना है या कहें जो आदमी लोग बेफालतू में आपको सर चढ़ा दे, ऐसे लोगों से बचना है। आप ने कोई पिछले दिनों में कोई धन निवेश किया था, कोई प्रॉपर्टी खरीदी थी, बड़े दिनों से कोई पैसा या ज़मीन फंसी हुई थी, उसका सही फैसला आपके पक्ष में आ सकता है। आपकी परेशानियों का मुख्य कारण जो था वो खत्म हो सकता है। आपकी आर्थिक स्थिति जो बिगड़ी हुई थी वो सुधरने लगेगी। जिस आपकी जो परेशानियां थी वो धीरे धीरे हटने लगेंगी। ऐसे में सप्ताह का बेहतर उपयोग आप कर पाएंगे। सप्ताह आपके लिए बेहतर रहेगा। अपने दिमाग में जो योजना परियोजना बना रहे हैं वो भी सफल रहेगी। तो कुल मिलाकर आपके लिए भी समय अच्छा है। आप इसको ध्यान से बताइएगा, खुश रहिएगा, प्रसन्न रहिएगा और हनुमान जी की उपासना जरूर करिएगा। अब हम आपको बताते हैं कुछ और शानदार उपाय।
देखिए, हर सप्ताह में सात दिन होते हैं, लेकिन ये सात दिन जिंदगी के हमें सात नए नए सपने दिखाते हैं। तो आइए हम अपने सपनों को पूरा करने के लिए किसका सहारा लेते हैं? अपने सपनों को पूरा करने के लिए हम भगवान की भक्ति का सहारा लेते हैं। मैं आपको दस बातें बताऊंगा जल्दी से दो मिनट में। इन बातों का अगर आपने माना तो ये सप्ताह बहुत बेहतर जाएगा। पहला काम, सुबह जल्दी उठिए और रात को जल्दी सो जाइए। पहला नियम बनाइए। दूसरा नियम, जब भी घर से बाहर जाएं तो भगवान का नाम लेकर घर से बाहर निकले और रास्ते में आपके ऑफिस या आपकी दुकान में जाते समय रास्ते में जो भी मंदिर, गुरुद्वारा या धर्म स्थान पड़ता है, आप किसी भी धर्म के हैं, वहाँ पे मत्था जरूर टेकें। नहीं अंदर जा सकते, हाथ जोड़कर भगवान को नमस्कार जरूर करें। नंबर तीसरा काम, अपने साथ जितनी आपकी यथाशक्ति आपकी शक्ति है, अपने साथ कोई ना कोई ऐसी चीज़ लेकर जाएं, जैसे पानी की बोतल ही क्यों ना हो, छतरी हो, जूता हो, चप्पल हो। किसी गरीब व्यक्ति को कम से कम सप्ताह में एक एक चीज़ जो ज़रूरतमंद है उसकी ज़रूरत की एक चीज़ आप ज़रूर दें, इतना दान ज़रूर करें। अगला काम, चौथा काम, आप जब भी अपने काम में हो, अपने नौकरी में हो, अपने अपनी जगह पर हो, जहाँ पर भी बिजनेस हो, वहाँ पर जो आपके सीनियर हैं और आपके घर में जो आपके सीनियर हैं उनका सम्मान जरूर करें। पांचवा काम, भगवान सब कुछ देख रहा है तो भगवान से चोरी ना करें, किसी से बेईमानी ना करें। छठा काम, आप वही खाएं जो आपके शरीर को सही रखे, जिस जिस चीज़ को खाने से आपको आलस ना आए, वरना काम कैसे करेंगे, आलस आएगा। अगला काम, मांस मछली इन सब का त्याग करें, शराब का त्याग करें। अब ये बात हो गई आपकी आठवीं बात। आठवीं बात यह है कि किसी भी महिला का या किसी भी गरीब का या किसी भी बच्चे का या किसी भी जानवर का आपकी तरफ से कोई ऐसा काम ना हो जिससे उसको तकलीफ पहुंचे, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगला काम, कभी भी ये मत कहिएगा कि आप नौकरी में नंबर वन हैं, आपको सब कुछ आता है, आप बहुत अच्छे व्यापारी हैं। हमेशा ये कहिएगा कि आप तो अभी सीख रहे हैं। जब आप सीख रहे होते हैं तो भगवान आपको सिखा रहे होते हैं। जब आप कहते हैं कि हम सब कुछ सीख गए हैं तो भगवान भी सिखाना बंद कर दे कर देते। तो हमेशा भगवान के सामने अपने काम में स्टूडेंट बने रहिए, कुछ ना कुछ सीखते जाएंगे जिसका लाभ सारी जिंदगी मिलता रहेगा। अंतिम काम, जब अपने नौकरी से, व्यापार से घर वापस जाएं तो कुछ ना कुछ जरूर लेकर जाएं, खाली हाथ ना जाएं। भले आप एक किलो आलू ले जाएं, आधा किलो मिठाई ले जाएं, कुछ भी ना हो, मान लीजिए भूल गए, कुछ भी नहीं ले गए, तो आप कोई फूल, कोई पत्ती, कोई घास का टुकड़ा ही घर ले जाए, लेकिन खाली हाथ घर ना जाए। ये दस बातें थी बहुत छोटी छोटी, लेकिन इनके फायदे बहुत हैं।
करके देखिएगा और भगवान का नाम लेते रहिएगा, आपके सभी काम पूरे हो जाएंगे। और अंतिम ग्यारहवीं बात यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ, वो ये है कि जब आप अपने घर वापस आएँ, खाना वगैरह खा लें, तो कभी भी अपने गीले पैर लेकर बिस्तर पे मत जाइएगा। जब भी जाएं तो अपने पैरों को तौलिए से, टॉवल से पोंछ कर ही बिस्तर पर जाएं। कुछ लोग क्या करते हैं, बाथरूम में जाके अपने गीले गीले पैर लेते हैं, सीधे पलंग पर चढ़ जाते हैं, बेड पर चढ़ जाते हैं, फिर उसी चद्दर से, रजाई से, कंबल से पोंछ लेते हैं। इससे धन हानि होती है। पैरों को पोंछ कर ही बिस्तर पर बैठे, फिर आराम से सो जाए। अगर आप अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं, दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।